गूड इवनिंग बूटिफल पीपल और स्वागा देजी आप सभी का एक और नए सुपर एकसाइटेड एंड फ्रेश विलोग में कैसे हो आप सब और आज मैं आपको एक बहुती शांदर चीज दिखाने वाला हूँ जैसे कि आपने अगर पिछला मेरा विलोग देखा था वहां मैंने आपको बताया था कि जो ऑले के जो राजा थे जो कि रोहिल खेंड के पहले नवाब चनाब अली मुहमद खान साब का मकबरा था ऐसी ऑल जो कि देखें काफी ज्यादा मजा आएगा मंदोना शरीफ है जो यह सामने आपको देख रहा है एक गुम्मत है उनका मजार का और यह गुम्मत के जस्ट बरावर में यह कबरेस्तान भी है यह जो आप देख रहो हैं यहाप पे कबरे हैं लेकिन कुछ कबरे खुली हैं कु लोग मैंने दिखाया था उतना बड़ा तो खेर नहीं है यह लेकिन थोड़ा से चोटा है उससे लेकिन फिर भी यह आज के जमाने को देखकर काफी बढ़ा है मैं यहाँ पर खड़ा हो जाता हूं जिसे मैं आपको यह अच्छे पूरा दिखा पाहूं आप देखिए यह य इतनी सीड़ी हैं एक दो तीन चार पंच्छे साथ सीड़ी हैं इसकी और इसमें सारा पानी भरा हुआ करता था यह देखिए आप कितना बड़ा है इससे यहां यहां तक पानी होता होगा इसके नीचे और जो बुझू करते होंगे वो यहां पर बैटके बुझू करते होंगे और यह जो है यह शाइद सपोर्ट के लिए लगा कर रखी होगी क्योंकि एकदम नहीं आएंगे और यह रास्ता दिये होई है यह तो फिलाल तूट गया है लेकिन शाइद यहाँ पर रास्ता होगी यहां से उतर के और यहां पे बैट के आराम से यहां पर सब उतरी टैप होते है ना पड़ी टैप जो होती है उस पे बैट के आराम से यहां पर वजू करते होंगे लेकिन अभी यहां पर हमारे भाई चंद पानी नहीं गया यहां पर सब सूख गया सब खेट खल्यान यहां प पूरा हॉज देखो कितना उचा है भाई यहां पर हाती आराम पर डूब जाएगा काफी सारी सीड़ी हैं काफी विशाल है यह आर्च के जमाने में ऐसो लोग हॉज नहीं बनाते भाई इतना बड़ तो हमारे सुमीबूल भी नहीं जितना बड़ा यह हॉज है काफी बड़ा कि यह बोलना सही भी है यह गलत है मैंने जानता कि उस वक्त में अगर वाई चांस किसी रिजन के वज़ा से अगर हमारा पैर सिलिप हो जाए और बंदा अगर इसमें गिर जाए तो मुझे नहीं लगता कि वह बंदा बच पाएगा क्योंकि पानी काफी जादा है सिमेंट की सीड़ी बनी हुई है अगर बंदा गिरेगा सिमेंट की सीड़ी पर लगेगा तो सारी भट सकता है फिर वो गिरते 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 अगर बंदे को तैरना आता होगा तो शायद वो सर्वाइफ कर जाए और तैरना अगर नहीं आता है तो चाहकर यो बच नहीं पाएगा एक अलगी फिल्ड होता होगा, डर्टाता लगता होगा, क्योंकि मैं अपना होता हूँ, जो मस्चेद हैं हमारे शहर में, बदाईयों में या बरेली में और कहीं बड़े शहरों में बहाँ पर हॉज हैं, तो मुझे होस से बहुत डर लगता है, नहाथता हूँ सैमिंग पूल में लेकिर होस से मुझे होस बजू बनाता हूँ तो अगर मेरे टाइम में या मैं अस वक्त में पैदा हुआ होता या आज चला होता तो मैं इसके अंदर कज़ा भी बजू नहीं करता क्योंकि भाई मुझ में नहीं है ताकत के अंदर बजू बनाने की भाई हौज जादर डर लगता है लेकिन पहले की राजाए महराजा बनाया करती थे, पहले के जो लोग थे वो बुझा क्या ब tätä बती है, आज की जा इसो सकता। हैं शायद मैं घलत भी हो सकता हूं मैं डेमेंड कर रहा हूं मैं घलत भी हो सकता हूं बखी अच्छा है सोचे मैंने कि मैं आपको यह चीजे दिखा दूँ इसार कह सोने लोग चीजे शीजे दे स articulate है हूं मैं अंत्र अरवं रवदे ऑने हूं मैं जानिछ Спर देए कंदान है बखर強ा खमी उड़े हिंहbnा इसता है गश्ञदा है और्ड़्या भी हो मैं आपको कि खोने हैं साल थ्या सहता है हींची है तौन का चल्टर भी हो है थोडे तॉट शोडे थे लोगें तॉट जाए और सुने ख़ए थे हैं कि ल्ड़ा हुआ तो ड़िएंगा पसक अ हीता हुआ कुए जा अधिया टॉट जाए जाए अधिनाकि अधिया गए टॉट शोड़े दूट अधिलिया तो बिल्ट घॉटव जाए है पूल को जाते समझ रहा है नाम साधी के टाइम साथ नाम लुटाते हैं कितने बच्छे दो तीन चार पाइब आट नो दज्यारा हो ग्यारा और दो तेरा अपनी बच्चे हैं अंदर शाहिद मगरिप की नमाज हो रही है और मैं कफी तेज बात कर रहा हूं मुझे लगता है क इस तब हो रहा होगा तो मैं यह से निकलता हूं और चड़ता हूं मैं यह से मैं घर के लिए वापसी होता हूं क्योंकि मगरिक प्याजान हो चुकी सूर्ट ढल चुका है देखो यह कितना कितना जादा मतलब है यह उच्छा चलना पड़ेगा भाई घर पे अल्ला कितनी सी यहां पर यह पता नहीं टूटा है यह तोड़ा है क्या है पांच और च्छे यह साथ शायद जो भी है और यहां पर पास में जंडा फैराने का इंतजाम भी है भाई 15 अगस्त को अच्छा लगा देखके यह देखो यहां पर भले यह गाउं है लेकिन इंतजाम पूरा करके रखा है जंडा भी नहीं है यहां पर फिलैग जो है वह लगा होगा हमारे इंडिया का और यहां पर यह क्योंकि ग्राउंड है ना यह काफी बड़ा और यहां पर सब बच्छों च्छे टीचर्स प्रिंसिपल सब होते होंगे मुझे बहुत शौक है इसी जगाओं को एक्स महारा जाए उनकी सल्तनत या फिर नॉर्मल जो अवाम रहती है वो जिन्दगी किस तरह गुजारते होंगे किस तरह रहते होंगे तो एक उतना सिंदगी जिने का तरीका मिलता है एक नजरिया मिलता है चुकि हम आज जिस दौर में जी रहे हैं वहां पर सुविधायं बहु कि उस्ते अचलि नहीं चीज़ओं देखे जो हिस्ट्रिकन अचलि इनने बोलते हैं हिस्त्रीकन बिल्डिंग इनने बहुत कुछ सबक शिखनों को मिलता है तो मुझे बहुत साफ़ाइए होगा उब पर इनमीय कंद पर नहीं है बाइक बाइक स्थ जाए है कभी टों जहां बाइक लिए नहीं तोॉ आप भी ना कभी तो हो यह हैं जिस अब जब घून ने लिए ज़स पर पानी पीते हैं कि अपने और लगे लेता हुआ आड़ का अपने और लगे और भेश वा अंची यजचे पर जाज है